हेलो एवरीवन, नमस्कार। योगेश चंद्र शुक्ला नाम है हमारा। बहुत स्वागत करते हैं आज क्लास में। मुझे उम्मीद है आप लोग बहुत बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे और बहुत सुरक्षित होंगे। स्टार्ट करते हैं आज क्लास और पुष्पीय पादपों में जनन का अगला विषय आज हम बात करने वाले हैं। लास्ट क्लास में मैंने आपको सिर्फ, अ, पुष्पीय पादप के मुख्य मुख्य बिंदुओं पे बात की थी कि पुष्प में क्या क्या होता है, पुष्प के कौन कौन से भाग होते हैं, उनका नाम क्या है, उनकी संरचना क्या है, कौन कौन किससे किससे मिलकर बना होता है, और परागकोष के बारे में बात की थी कि परागकोष क्या संरचना होती है। आज हम उसके बारे में बात करते हैं, एक बेसिक डायग्राम बना लेते हैं और उसके बारे में समझने की कोशिश करते हैं कि वो क्या है। चलो आज मैं आपको एक बेसिक डायग्राम बना के हम देखते हैं। देखो यार, देखो पहला चीज तो ये कि जैसा वो है वैसा भी बना सकते हो, या तो आप चाहो तो कोई भी चेंजेस आप इसमें कर सकते हो। एक बार फिर हम इसके ऊपर रिवीजन कर लेते हैं और फिर हम आगे बात करेंगे इन बिंदुओं की। तो जब भी आप इसे बनाएं तो कुछ एक बात का बिल्कुल ध्यान रखना कि इनके बीच में कुछ गैप ऐसे होते ही हैं, ठीक है, ये गैप ऐसे करके यहां पर होते हैं, है ना। अब एक पॉइंट जो होगा वो ये है कि इनके पास में ऐसा दो पालिका है। आपको ये बात बिल्कुल नहीं बोलना है कि ये द्विपालिक होता है, ये बात आपको बिल्कुल नहीं भूलनी है। ज्यादातर द्विपालिक होते हैं और मोस्ट ऑफ द द्विपालिक है, पहली बात तो आप इसे कहेंगे। और हर पालिका में द्विकोष्ठ भी हैं, तो आपको ये याद रखना है कि द्विकोष्ठीय भी है, ये द्विकोष्ठीय भी है ये। डन हो गई बात दोनों, ये दोनों कहानियां आपके हिसाब से ये बात बनेंगी, द्विपालिक एंड द्विकोष्ठीय। डन, याद रखना। ओवरऑल आपसे पूछा है कितने कोष्ठ हैं, तो दोनों पालिकाओं को मिलाकर चार कोष्ठ, ठीक है। ये भी बात आप लिखें, दोनों पालिका में, पालिका में चार कोष्ठ है ना, ये बात आपको बिल्कुल याद रखनी ही चाहिए। डाइथीकस होते हैं, बाइलोब्ड होते हैं, ठीक है। द्विपालिक को बाइलोब्ड कहा जाता है, ये इंग्लिश में भी पढ़ने की बात है, बाइलोब्ड भी कहा जाता है और इसे कहा जाता है डाइथीकस। यही तो इंग्लिश है, एक को बाई एक को डाई, समझ रहे हो, यही पढ़ना पड़ता है। ओके, अब आगे बात करें, कर, पता चले तो इसके अंदर एक बेसिक पता चला कि यार ये चार चार गोले गोले वाले भाग हैं, इनकी परत को छोड़ो, बाद में ये समझ में आ जाता है कि चलो चार परत है, इनको अपन कहते हैं परागकोश। तो इनके पास में चार लघु बीजाणु धानी है। शुरुआत में लघु बीजाणु धानी ही होता है, ठीक है, लघु बीजाणु धानी। और आप ये बात को समझ लीजिए यार कि लघु बीजाणु ना मतलब मादा नर वाले भाग को हमेशा लघु ही रहता, लघु बीजाणु धानी। तो इनके अंदर कुछ कोशिकाएं भी होंगी, मान लेते हैं इनके अंदर कुछ कोशिकाएं भी होंगी। ये मॉडुलर डायग्राम होते हैं ना जो मैं बनवाता हूं बच्चों से, ये होता है लघु बीजाणु की मातृ कोशिका जो आगे जाकर लघु बीजाणु को बनाएगी, मातृ कोशिका। और ये बनाने से पहले आप इस बात को याद रख लीजिए भाई कि ये मातृ कोशिकाएं होती हैं, यही आगे जाकर लघु बीजाणु बनाएगी। तो धानी के अंदर कोशिका, कोशिका ही विभाजन करेगी तो आगे जाकर लघु बीजाणु बन जाएगा। ये पहली बात हो गई।
अब कई बच्चे जो है ना कंफ्यूज इस बात से होते हैं कि कभी-कभी इसका नाम लघु बीजाणुधानी है और यही नाम कभी बदल के परागकोष भी पड़ जाता है। अभी जिसका नाम लघु बीजाणु है ये कभी नाम से परागकण के नाम से जाना जाएगा। कुछ देर बाद आप कोई डायग्राम देखोगे तो आपको ये लघुबीजाणुधानी नहीं, असल में आपको ये परागकोष दिखाई देगा। तो भाई साहब जनाब, इनमें परिपक्वता का फर्क है। शुरुआत में जब वो लघु, जैसे मान लो क्या बात होती है, जैसे हम लोग बचपन बच्चे होते हैं, ठीक है, अब जब बच्चे हैं तो हम किसी के बच्चे हैं, फिर हम बड़े हो गए तो हमारी शादी हो गई तो हम किसी के पति पत्नी बन जाएंगे, फिर हमारे भी बच्चे हो जाएंगे तो किसी के माँ बाप बन जाएंगे, फिर उनके बच्चे हो जाएंगे, हम दादा परदादा बन जाएंगे। इंसान एक ही है पर जीवन के जमीन के अंदर अलग अलग फर्क में फर्क आता है, होता है ना। तो शुरुआत में ये लघु बीजाणुधानी है, लघु बीजाणु बना रहा है। अब लघु बीजाणु जो है वो हमेशा लघु बीजाणु थोड़ी बना रहेगा, वो परिपक्व होकर परागकण बन जाता है। जैसे कल तक रहने वाला जो अंडाशय है वो आज फल बन जाता है, वैसे ये भी है। कल तक जो है जो लघु बीजाणुधानी था वो परिपक्व हो जाएगा। तो क्या होगा कि जब ये परिपक्व हो जाएगा तो अंदर की तरफ जो संरचनाएं बनेंगी तब इसी लघु बीजाणुधानी को हम परागकोष कह देते हैं, ठीक है। तो परिपक्वता के बाद जब इसकी परिपक्वता यानी विभाजन वगैरह वगैरह सब कुछ जो कुछ करना होगा, परिपक्वता के बाद जब हो जाएगा, कुछ दिन के बाद परिपक्वता आ जाएगी, तो लघु बीजाणुधानी जो बन जाएगा बेटा वो बन जाता है, लघु बीजाणुधानी बन जाएगा आपका पराग कोश। ये मेरा पहला एक्सपीरियंस है जो मैं खुद भी बहुत कंफ्यूज हो जाता था मैं, इसलिए मैं बच्चों को बड़ा क्लियर कट पहले समझा देता हूं कि यार दोनों में कंफ्यूज मत होना, परागकोष कहलाएगा। और जब ये परागकोष बन गया तो लघु बीजाणुधानी बन गए परागकोष, ये बन गया। और ये जो हमारे पास में मातृ कोशिका है, ये सॉरी बीजाणु मातृ कोशिका है, ये आगे जाकर बनाएगी क्या, ये याद रखना, इसी में लिख देता हूं, यह विभाजन कर, यह विभाजन, और विभाजन कौन सा, वही अर्धसूत्री समसूत्री वगैरह करेगा, बताते हैं कौन सा करेगा। विभाजन के बाद बाद लघु बीजाणु बनाएगा, इसलिए तो इसका नाम लघु बीजाणु मातृ कोशिका है ना, लघु बीजाणु की मां है, लघु बीजाणु की बीजाणु बनाएगा। ये छोटी छोटी बातें आप जितने अपने शब्दों में लिखते रहोगे बढ़िया, उतना अच्छा तुम्हारे दिमाग में बैठता चला जाएगा, ठीक है भाई। अब बनाएगा, अब लघु बीजाणु किसमें बन जाएगा परिपक्वता के बाद, तो परिपक्वता के बाद ये बन जाता है पराग कण। और अभी भी ये आधी कहानी ही है, अभी पूरी कहानी तक तो हम पहुंचे ही नहीं है। ये वो एक इंपॉर्टेंट टर्म है जो मैं तुम्हें समझाने की कोशिश कर रहा हूं। जब ये समझ में आ जाता है तब फिर प्रक्रियाओं का अगला मजा आता है कि आगे की प्रक्रियाएं जो हैं वो कैसे डन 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 होंगी और उनके पीछे क्या संबंध होगा, वो फिर हम उसको पढ़ने का अलग रिलेशन है। समझ रहे हैं बात को? तो ये चीजें आपको यहां पर बननी ही चाहिए, ठीक है। इस तरीके से आप इसे बढ़िया बढ़िया से बना लीजिएगा, ठीक है, डन हो गई बात। आगे, अब आगे बात करते हैं थोड़ा सा, ठीक है, ये सब चीजें हो गई। अब सवाल ये आता है कि लघु बीजाणुधानी जो बाहर से अंदर की तरफ का आवरण है वो उसमें होता क्या क्या है। तो देखो यार, किसी भी तरफ से बनाना हो तो सबसे अंदर की तरफ की जो लेयर होती है ना, मान लो ये मातृ कोशिका है, इसके बाहर की तरफ में लेयर होगी। तो अगर हम इस बाहर के लेयर को बात करें तो ऐसी बहुत सारी इनके पास ना ऐसी लेयर बन जाएगी, और ये कोई एक लेयर नहीं रहेगी, ऐसा दो तीन लेयर बना दिया जाएगा, है ना, ऐसा दो तीन लेयर ऐसा बन जाएगा। तो जब सबसे अंदर की तरफ में बीजाणुओं को बनाने वाला ऊतक है तो आप इसे नाम देंगे बीजाणुजन ऊतक। सबसे पहले तो ये ऊतक होगा ना, यही तो फिर आगे पराग मातृ कोशिका बनाएगा, फिर उसके अंदर लघु बीजाणु बनेगा। इनके बाहर की तरफ में लेयर होगी और उस लेयर में ऐसा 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 डॉट बढ़िया बना रहेगा, ठीक है। और ये बहुत सारी जो परत है इसका नाम हो जाता है बेटा टैपेटम। अब टैपेटम के बारे में क्या ना एक बात बहुत पूछी जाती है कि टैपेटम है क्या? आंतरिक परत। कैसी परत है बेटा? आंतरिक परत है। अब आंतरिक परत की एक बात और होती है, ये इसको अलग कर दो, है ना, ये लाइन अलग है, आंतरिक परत है। अब आंतरिक परत की एक बात होती है कि यह बहुगुणित होती है बेटा। क्या होती है? बहुगुणित। देखो थ्योरी तुम कितना भी लिख लो, जब फ्लो चार्ट बढ़िया बना के लिखते ना तो उसका एक अलग ही मजा होता है। तो आंतरिक परत टैपेटम है और बहुगुणित होती है। बहुगुणित मतलब पॉलीप्लॉइडी, बहुत सारे केंद्रक उसके पास में होते हैं। गुणसूत्रों की संख्या, केंद्रक बहुत सारे नहीं, गुणसूत्रों की संख्या बहुत सारी होती है। मतलब जैसे हमारे पास एक हो, एक सेट हुआ तो अगुणित, दो हुआ तो द्विगुणित, त्रिगुणित, चतुर्गुणित, पंचगुणित, वैसे ही बहुत सारे गुणित हो गए तो बहुगुणित हो गया, ठीक है। इनके बाहर की तरफ में और बाहर की तरफ में ऐसी दो तीन चार लेयर बनेंगी, ठीक है। ये जो बनी हुई है ना, ये दो चार लेयर और बनेंगी इनमें से, और इनको अपन नाम दे देते हैं मध्य परत, ठीक है। तो टैपेटम के बाद की बाकी परत जो है वो मध्य परत है। ये दूसरी परत हो गई और इसका नाम है मध्य परत, मिडिल लेयर। ये पहली परत और ये दूसरी परत है जिसका नाम है मध्य परत। ये बहुत सारे लेयर होते हैं इसके पास में, इसलिए ये जरूरी भी है। इसके बाहर की तरफ एक आध परत और बना दो, ठीक है, बढ़िया डब्बा डब्बा टाइप का बना के मस्त लेयर बना दो। ये जो लेयर बनी है वो क्या है भाई? ये हो गई आपकी एंडोथीसियम। क्या नाम बन गया यहां पर? ये तीसरी हो गई जिसे अपन कहेंगे एंडोथीसियम, अंतस्त्वचा।
अंतस त्वचा इसका नाम होगा, ठीक है। अब इसके सबसे बाहर की तरफ एक और परत बनाओ यार, बनाओ एक आध परत, और कौन से कलर में बनाते हैं, इसे बना देते हैं, ठीक है। तो ये बाहर की तरफ में एक और परत, अब ऐसा चारों तरफ बनाना पड़ता है, तो एनसीईआरटी ने जो बनाया रखा है वो चारों के हिसाब से बनाया हुआ है, आप उसको भी बना लो, ठीक है। मेरा पर्सनल जो मॉडल और डायग्राम होता है वो ऐसे ही रहेगा। तो चौथी परत हो गई जिसका नाम हमने रख दिया था बाह्य त्वचा, और इसका नाम रखा गया था, क्या नाम था, एपिडर्मिस ना, बाह्य त्वचा तो वो है ही है। उसके बाद तो चार परत हो गई बेटा, टैपेटम, मध्य परत, एंडोथीसियम और बाह्य त्वचा। इसके बारे में ये कहा जाएगा कि बाहर से अंदर की तरफ हम देख रहे हैं और सबसे अंदर बीजाणु जनुतक है। ये इंपॉर्टेंट डायग्राम है भाई, इनके बिना कहानी बनेगी नहीं। तो बाहर की तीनों परत के बारे में याद रखो, उनके बारे में याद रखो, तब तो विभाजन विभाजन करने का कुछ मजा आएगा। जब पहले से ही हमें कुछ भी नहीं पता रहेगा तो हम विभाजन करेंगे भी तो क्या करेंगे, बताएंगे भी तो क्या बताएंगे, बोलेंगे तो बोलेंगे क्या, कुछ नहीं, सब गड़बड़ हो जाएगा। तो इसलिए पहले समझ लो, छोटी छोटी बातों को याद करते रहो, क्योंकि यहाँ से टर्म्स शुरू हो गए भाई, यहाँ से कहानियां बड़ी बड़ी शुरू हो जाती है। और इससे पहले आपके पास एक टास्क है कि उस टास्क को पहले से पढ़ के रखो, क्योंकि ये चैप्टर थोड़ा सा ना बच्चों के दिमाग में बैठता नहीं, प्लांट प्लांट है ना, दिमाग में चढ़ता नहीं, बाकी सब चढ़ जाता है। फिर इसके बाद याद रखना, पुष्प याद रखो, पुष्प में दल, दल पुंज, समझ रहे हो, बाह्य दल, बाह्य दल पुंज, पुंकेसर, स्त्रीकेसर, और उसके ऊपर फिर आपके जो जायांग, पुमंग, उनका हिंदी, और कई बार उसकी जगह इंग्लिश लिखा हुआ रहेगा, है ना। हमेशा हो सकता है हिंदी के नाम पे ना है, कभी कई बार दल की जगह कैलिक्स लिख देता है, समझ रहे हो, कई बार पुमंग की जगह, पुमंग की जगह एंड्रोशियम लिख देगा, ठीक है, जायांग की जगह गाइनोशियम लिख देगा, तो ये दिमाग खराब कर देगा। और फिर परागकोश, ये इतना सारा नाम दिमाग खराब नहीं करता क्या, बड़ा दिमाग खराब करता है। तो इसलिए आपको क्लियर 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 याद रखना पड़ेगा। जब इन्हें बार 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 बार, मतलब एकदम एक बार की बस बात होती है, बस एक बार समझ गए मतलब सब समझ में आया, फिर उसके बाद दिक्कत नहीं आती। लेकिन वो एक बार, मैं समझता हूं कि वो एक बार आज ही होना चाहिए, कल नहीं होगा वो एक बार, आज ही एक बार, मतलब एक बार डबल पढ़ो, तीन बार पढ़ो, चार बार पढ़ो, बट पढ़ लो, खत्म कर दो उसको कि कौन किसके अंदर है और उसका नाम क्या है, क्यों इसका नाम पुंकेसर। तो मुख्य रूप से नाम जो है वही रखे जाते हैं कि पुष्प के अंदर जब तुमसे पूछा जाएगा तो तुमसे सबसे पहले पूछा जाएगा व्हाट इज जायांग, ठीक है, फिर तुमसे पूछा जाएगा पुमंग, फिर तुमसे पूछा जाएगा भाई कि पुमंग हो जाए, जायांग हो जाए, इनका इंग्लिश नाम भी याद रखना, तो शॉर्टकट में लिख देता हूं गाइनोशियम, एंड्रोशियम, ठीक है। फिर पुमंग के बाद में आ जाता है तुम्हारे पास में दलपुंज, बाह्य दलपुंज, सो दलपुंज, दलपुंज, उसके बाद बाह्य दलपुंज, बाह्य दलपुंज, इसका नाम होता है, बाह्य दलपुंज का नाम कैलेक्स, इसका नाम होता है कोरोला, Corolla, calyx corolla represent S से करते हैं इसको, बाह्य दल को एस से शो करते हैं। फिर ये समझ में आएगा यार कि ये मादा जननांग है, ये नर जननांग है, ये दोनों सहायक अंग है, है ना, ये दोनों सहायक अंग है। फिर जायांग है क्या, समूह है, किसका, ये समूह है भाई स्त्री केसर का, स्त्री केसर का समूह है ये, याद रखो इनको बातों को, स्त्री केसर का समूह है ये, समझ रहे हो बात को। उसके बाद ये क्या है भाई, ये पुंग केसर का समूह है, ये है पुंग केसर का समूह है, ये पुंकेसर को मिलाकर बनता है, ठीक है। ये क्या है, दल का समूह, दल समूह, इसलिए दलपुंज, बाह्य दल समूह, बाह्य दल समूह है तो बाह्य दल का पुंज। डन हो गई बात यहाँ पे। अब आएगा स्त्री केसर के समूह में, तो फिर स्त्री केसर के अंदर कौन कौन है ये भी याद कर लो, नहीं तो इसमें भी दिमाग खराब होगा। तो स्त्री केसर के अंदर कौन कौन है भाई, तो स्त्री केसर के अंदर होता है पिस्टल कार्पल, इसको अपन कहते हैं। इसके तीन भाग होते हैं। अब तीन भाग में एक होता है वर्तिकाग्र, एक का नाम क्या होता है वर्तिकाग्र, दूसरे का नाम क्या होता है वर्तिका, स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी, अंडाशय। फिर अंडाशय के अंदर, अंडाशय, अंडाशय के अंदर जो है फिर उसके अंदर स्ट्रक्चर रहेंगे, वो हमको पढ़ने होंगे, ठीक है। फिर पुंकेसर के अंदर कौन कौन सा है, दो ही है भाई, एक का नाम है परागकोश और दूसरे का नाम क्या है परागकोश, दूसरे का नाम क्या है तंतु। तो लाइन से सारी बातें याद रहनी चाहिए। ये वो फ्लो चार्ट है जो आपको उस डायग्राम में पढ़ना था। सबसे अंदर वाला इनसाइड ये है, सबसे बाहरी ये है। ये दोनों जो हैं लैंगिक अंग है, जनन अंग है, ये दोनों जो हैं जनन अंग है, ये दोनों जनन अंग हैं और ये दोनों सहायक अंग हैं। बेटा जी याद रखना, शुरू करने से पहले बार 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 यही इसलिए बता रहा हूं, मन लगाकर पढ़ना होगा और मन लगाकर नहीं ना पढ़े तो दिक्कत बहुत ही हो जाएगी, याद रखियो इस बात का, ठीक है। तो जायांग, पुमंग, दलपुंज, बाह्य दलपुंज, कहानियां बाकी सब सिंपल है, बन जाएगा एक बार, ठीक है। और बाकी थोड़ी कहानियां उसके आगे डिटेल फिर मैंने यहां पर कर दिया। <clears throat> ओके, अब क्वेश्चन आता है कि ठीक है तीन परत हो गई, तीन परतों में से जो है ना बाहर की जो, सॉरी चार परत हो गई, बाहर की जो तीन परतें हैं ना, उन तीन परतों में से बाह्य परत, अंतः त्वचा और मिडिल लेयर, ये तीन लेयर का काम क्या होता है, जैसे कठोर है, बढ़िया कठोर है तो बाहर आवरण बना के रखी हुई है। जब इन्हें फूटना होगा, परागकण को कभी ना कभी तो फूट के यहां से निकलना ही पड़ता है, परागकण कभी भी बिना फोड़े नहीं निकल सकता इसको। तो परागकण को फोड़ के जब निकलना होता है तो ये तीन परत ना एक उम्र के बाद ऐसा फट जाती है, ये बाहर की तीन परतें उम्र के बाद फट जाती हैं। तो कभी तुमसे पूछा जाए कि ये बाह्य त्वचा, अंतः त्वचा और ये जो तुम्हारे पास मध्य परत है, इनका काम क्या? इनका काम है कि एक समय तक बढ़िया से रहना और एक समय के बाद फट जाना, एक समय के बाद फट जाना, ताकि फट इसलिए जाना ताकि अंदर का परागकण बाहर निकल सके। ये पहली बात हो गई। दूसरा, जो अंदर की तरफ टैपेटम परत है, ये पोषण देगी किसको? ये अंदर की तरफ में जो बीजाणुजन ऊतक होंगे ना इसके पास में, ये जो यहां पे बीजाणुजन ऊतक यहां पर ऐसे ऐसे रहेंगे, इनको पोषण देने का काम जो है आपका ये रहेगा टैपेटम का।
ठीक है, टैपेटम जो है इसको पोषण देती है, लिख लेना यहां पर, इनको पोषण देगी, दिख रहा है ना ये बात, ठीक है। तो पोषण देने का काम जो है वो उसी को करेगी। तो आप लाइन से बस ये पूरा फ्लो चार्ट हल्का हल्का अपने दिमाग में बैठाने का, और यही कहानी सबसे जरूरी है जिसके आधार पर हमें बात करनी होती है, ठीक है। थ्योरी भी साथ में ऐड कर दिया था, डायग्राम भी ऐड है, दोनों मिलाकर बढ़िया से पढ़ने की कोशिश करना है। चलो जनाब अगले प्रश्न पे आते हैं। अब सवाल आता है लघु बीजाणु जनन। सो व्हाट इज लघु बीजाणु जनन, पहले समझ लेते हैं, फिर एनसीईआरटी की लाइन को मैं डिक्टेट करूंगा, समझाऊंगा कि एनसीईआरटी इन शब्दों को क्या रिप्रेजेंट करना चाहती है और जो डायग्राम मैंने डाला है उस डायग्राम के पीछे क्या उद्देश्य है। बाहर के तीन परत और चौथी परत टैपेटम को दो मिनट के लिए भूल जाओ। अब हम आते हैं कि अंदर की तरफ में बीजाणु जन ऊतक है। एक फ्लो चार्ट बनाते हैं, फिर कहानियों की तरफ आगे बढ़ेंगे। तो मान लेते हैं हमारे पास एक कोशिका है जो द्विगुणित है और इस द्विगुणित कोशिका का नाम हमने रखा है बीजाणुजन ऊतक। बीजाणुजन ऊतक शब्दों को समझने की क्षमता अब तुम्हारे अंदर आ जानी चाहिए कि बीजाणुजन ऊतक जो है वही आगे जाकर बीजाणु मातृ कोशिका का निर्माण करेगा, यही आगे जाकर निर्माण करेगा बीजाणु मातृ कोशिका का। अब निर्माण करेगा तो कैसे करेगा, मतलब यार देखो शुरू में वो कोशिका थी, थोड़ा सा ना विभेदन विभेदन होगा, उसको बोलेगा यार थोड़ा सा यार मैच्योर हो जाओ यार, है ना। तो बीजाणुजन ऊतक जो है इसको मैच्योर कर देगा और मैच्योर करने के बाद यहां पर बन जाएगा एक और द्विगुणित कोशिका जिसका नाम होगा बीजाणु मातृ कोशिका। डन, बढ़िया। अब बीजाणु मातृ कोशिका जो आगे बनेगी ये आगे जाकर क्या करती है, यहीं से तुरंत ही आगे जाकर ना अपनी बहुत सारी एक तो संख्या बना लेगी, सबसे पहले याद रखना। तो इसने यहां पर सबसे पहले किया अर्धसूत्री विभाजन। क्या क्या कि इसने अर्धसूत्री प्रथम विभाजन, प्रथम। तो अर्धसूत्री प्रथम विभाजन से क्या होता है कि कोशिकाएं तो बनी, ऐसा कोशिकाएं बनी, पर इसके पास दो कोशिकाएं बन गई, एक अगुणित ऊपर और एक अगुणित नीचे, ये प्रथम कोशिका बन गई। ठीक, प्रथम कोशिका बनने के बाद इसने अब क्या हुआ, तो इसको अपन कहते हैं डायाड। डायाड का मतलब होता है कि दो कोशिकाएं बन गई, द्विक। फिर इसने किया दूसरा विभाजन और अर्धसूत्री द्वितीय। और आप में से बहुत सारे बच्चे जो अगर पहले पढ़ चुके हैं और अगर नहीं भी पढ़े तो ये बात याद रखना, अर्धसूत्री प्रथम विभाजन में गुणसूत्रों की संख्या आधी हो जाती है और दो कोशिकाएं बनती हैं, जबकि अर्धसूत्री द्वितीय में टोटल कुल मिलाकर चार कोशिकाएं बनती हैं और उन चार कोशिकाओं के पास भी अगुणित गुणसूत्र ही रहता है और इसे आप कहेंगे टेट्राड बन गया है। चार कोशिकाएं बन गई हैं और चारों कोशिकाएं अगुणित हैं। यह अर्धसूत्री द्वितीय विभाजन से हुआ था, इसे इंग्लिश में कहते हैं चतुष्टक चतुष्टक, चार कोशिकाएं हैं, टेट्राड, और इसे कहा जाता है द्विक, डायाड। ये डायाड है, द्विक है, दो कोशिकाएं बनी है ना तो डायाड है। कब बनेगा डायाड बेटा? जब अर्धसूत्री प्रथम विभाजन होगा और अर्धसूत्री द्वितीय से चतुष्टक बन जाएगा। बढ़िया, अब आगे कहां जाएं भाई? चतुष्टक के बाद ये चारों कोशिकाएं जो बनी हुई हैं चतुष्टक के बाद, अब चार कोशिकाएं ऐसे मान लो अलग-अलग हो गई। अब चार कोशिकाएं जो अलग हुई हैं इन्हीं का नाम होता है बेटा लघु बीजाणु। चार लघु बीजाणु यहां पर बनके तैयार है। चार लघु बीजाणु जो बनके तैयार है, प्रथम अर्धसूत्री विभाजन, अर्धसूत्री द्वितीय विभाजन, चार लघु बीजाणु बनके तैयार हैं। और चारों लघु बीजाणु जो होते हैं आगे जाकर फिर चार पराग कण का निर्माण करेंगे। यही चारों जो है आगे जाकर परागकण का निर्माण करेंगे, वो भी चार। तो तुमसे कभी भी क्वेश्चन पूछा जाता है, ये बहुत पूछा ही जाता है कि बताओ परा बीजाणु मातृ कोशिका जो है, और वो भी कौन सी बीजाणु मातृ कोशिका होगी भाई, बीजाणु में वो भी कौन सी, लघु वाली, लघु वाली। तो विभाजन करके चार परागकण का निर्माण हुआ, तो एक विभाजन से चार परागकण बनेंगे और चारों परागण अगुणित ही रहते हैं, चारों परागण अगुणित ही रहते हैं। ठीक है, चार परागकण का निर्माण करेंगे। अब कैसा होगा, तो लघु बीजाणु तो बन गए, लघु बीजाणु चार परागण का निर्माण करेंगे तो कैसे? अब याद रखना लघु बीजाणु यहां से कैसे क्या क्या करता है ये समझना। लघु बीजाणु, लघु बीजाणु जो होगा वो यहां समसूत्री विभाजन कर, कौन सा विभाजन बेटा, समसूत्री विभाजन करेगा, और समसूत्री विभाजन कर कर दो कोशिका वाला, जिसके अंदर दो कोशिका होगी, दो कोशिका युक्त परागण बनाता है, परागकण बनाता है, दो कोशिका युक्त परागकण बनाता है। तो ये जो बनाता है वो द्वि कोशिका युक्त परागकण बनाता है। ये बात आ जाती है दो कोशिका युक्त परागण बनाने में। ठीक है, ओके, आगे बात करते हैं। अब जब दो कोशिका युक्त परागण यहां पर बनाएंगे तो आगे कैसे बनेगा, तो क्या-क्या बनेगा ध्यान समझना। अब कोशिका ने विभाजन किया और विभाजन करने के बाद जो है ना सबसे अंदर एक परत बनाया जाएगा। ध्यान से सुनना, ये पहला परत है, इसके अंदर दो कोशिकाएं आपको दिखाई देंगी, एक बड़ी कोशिका जो ऊपर है और एक छोटी कोशिका जो नीचे है। परागकण बनने से पहले यही एक जो है आगे ऐसे जाएगा और इसने दो कोशिकाओं का निर्माण किया। एक का नाम होता है बेटा कायिक कोशिका, सॉरी, ये ऊपर वाली कोशिका का नाम होता है कायिक कोशिका, अंदर वाली छोटी कोशिका का नाम होता है जनन या जननिक कोशिका, इसका नाम हो जाएगा जननिक कोशिका।
जननिक कोशिका। डन हो गई दो बातें। अब क्या होता है, जननिक कोशिका, ये दो दो कोशिकाएं हो गई। याद रखना कि यहां पर लघु बीजाणु के अंदर एक कोशिका थी, लघु बीजाणु के अंदर एक कोशिका थी, अंदर ही अंदर इसने समसूत्री विभाजन कर लिया और समसूत्री विभाजन करके वो एक कोशिका से दो कोशिका बन गई, जिसे परागण कहते हैं। अब जब दो कोशिका बनी है तो एक कायिक बनी है और एक जननिक बनी है। कायिक और जननिक के अंदर वाली जो परत है इसे अपन कहते हैं इंटाइन। ये एक परत है, इसका नाम फिर बताता हूं मैं, रुक जाओ। इसके बाहर की तरफ एक और परत है जो ऐसा दिखाई देगा, ऐसा परत है, एक और परत ऐसा, मतलब पूरा कंटिन्यूअस नहीं है, इनडायरेक्ट परत है, अधूरी परत है। और तुम शायद इसे पहली बार देख रहे होगे, इसलिए बहुत धीरे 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 समझा रहा हूं। कोई भी चीज़ का एकदम लोड नहीं है, आराम से बनाओ ताकि समझ में आ जाए। फिर तो फिर अपन जल्दी जल्दी पढ़ते ही हैं, फिर कोई दिक्कत नहीं है। इस बाहर वाली परत का नाम होता है बाह्य चोल या बाह्य आवरण। इसे हिंदी में कहें, इंग्लिश में कहेंगे एक्साइन, याद रखना। अंदर वाली परत का नाम जो होगा, ये जो है, इसका नाम होता है बेटा अंतःचोल, और इसे हम कहते हैं इंटाइन। डन हो गई बात। अब इनमें एक बात और पूछी जाती है कि कहीं-कहीं पे क्या होता है, ये जो इंटाइन है ना, काहे का बना हुआ है? इंटाइन जो है ना वो सेल्यूलोज, किससे बेटा? सेल्यूलोज एंड दूसरा केमिकल होता है पेक्टिन से बना। ये पूछा जाएगा आंतरिक परत किसकी बनी हुई होती है, बताना सेल्यूलोज और पेक्टिन की। और ऊपर एक्साइन, एक्साइन तो भाई बहुत गजब लेयर है। यह जो है, यह स्पोरोपोलेनिन, याद रखना पड़ेगा, स्पोरोपोलेनिन से बना। अब स्पोरोपोलेनिन के बारे में कहा जाता है कि यह टफेस्ट पार्ट है। हमारे विश्व का ऐसा कोई केमिकल नहीं है, ऐसा कोई रसायन नहीं है जो स्पोरोपोलेनिन को पचा सके, जो स्पोरोपोलेनिन को पचा सके। स्पोरोपोलेनिन को कोई पचा ही नहीं सकता, ये एकदम टफ पार्ट है, इसे कोई केमिकल्स डाइजेस्ट नहीं कर सकता। अगर आप चाहो कि इसके अंदर कुछ डाल के इसको फोड़ दो या अंदर बाहर चला जाए, पचा दे, बिल्कुल नहीं। एक्साइन टफेस्ट पार्ट है, प्लांट में सबसे कठोर भाग कुछ है तो वो एक्साइन है। क्यों? क्योंकि दे हैव स्पोरोपोलेनिन. जबकि अंदर वाली परत सेल्यूलोज और पेक्टिन की बनी है। ये हिंदी लिख लोगे ना, स्पोरोपोलेनिन लिख लेना, स्पोरोपोलेनिन हिंदी लिखा जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, हिंदी में लिख लेना, स्पोरोपोलेनिन का बना हुआ होता है। बात समझ में आ गई? ओके। अब ये जो कोशिका है यही है आपका पराग कण। और परागकण के बारे में कहा जाता है कि यह होता है नर युग्म कोद्भिद। ये युग्मक को बनाने वाला है, अभी युग्मक नहीं बना है। युग्मक याद रखना अलग चीज है, ये युग्मकोद्भिद है। तुमसे पूछा जाएगा परागकण कैसा होता है, तुम बताना अगुणित होता है। क्या है परागकण? नर युग्मकोद्भिद, ना कि नर युग्मक, ना कि नर युग्मक। ये नर युग्मकोद्भिद है, ना कि नर युग्मक, ये बात याद रखना। और इसके बाद यह अगुणित रहता है, इस हिसाब से चीजें बिल्कुल बनती जाती हैं। यही कॉन्सेप्ट है, इसी के ऊपर में पॉइंट आते हैं। ध्यान से बनाना, फ्लो चार्ट पहले बनाना, फिर पढ़ने में और मजा आएगा। ठीक है, चलो भाई डायग्राम देखते हैं। लघु बीजाणु जन ऊतक, स्पोरेंजियस टिश्यू जो बीजाणुधानी के अंदर होते हैं, ठीक है, उनकी कोशिकाएं तुरंत अर्धसूत्री विभाजन करेंगी। और डायरेक्टली देख लो, इतना आसानी से लिख दिया, सूक्ष्म चतुष्ट बीजाणु का चतुष्ट बना दिया। तो ये क्या होता है कि मैंने बताया कि बीजाणुजन ऊतक है। रुको यार, तुमको पहले लाइन खींच दूं। ये ऐसा गया है, है ना, ये ऊपर वाला भाग है, ये नीचे वाला भाग है, ये नीचे ऐसा गोल गोल घूम के आया ना। तो बीजाणु जन ऊतक है, लघु बीजाणु मातृ कोशिका, अर्धसूत्री प्रथम विभाजन, आखिरी में चतुष्ट बन गया। यही एनसीईआरटी बता रही है। ओके बढ़िया। अब कैसे शुरू हुआ, क्यों बनाया? क्योंकि प्रत्येक कोशिका जो है वो एक सक्षम पराग मातृ कोशिका है, पॉलन मदर सेल पीएमसी कहते हैं, और वही है लघु बीजाणु मातृ कोशिका, वही है परागकण की मातृ कोशिका। बढ़िया है। एक पराग मातृ कोशिका अर्धसूत्री विभाजन करेगी और लघु बीजाणु का निर्माण करेगी। पीएमसी जो है वो अर्धसूत्री प्रथम विभाजन करेगा और लघु बीजाणु का निर्माण करेगा। बढ़िया। फिर क्या हुआ, लघु बीजाणु रचना के समय चार समूह एक जगह इकट्ठा होगा, उसे लघु बीजाणु का चतुष्ट कहेंगे, माइक्रोस्पोर का टेट्राड कहेंगे। चारों एक जगह ऐसे इकट्ठा रहेंगे, इसी को चतुष्टक कहेंगे, इसी को टेट्राड कहेंगे। बढ़िया। अब क्या होता है भाई, ये टेट्राड ही एक दूसरे से जब अलग हो जाएंगे तो चार परागकणों के रूप में विकसित हो जाते हैं और परागकण बनके हमारा तैयार है। बस यही बात है। एक और डायग्राम देखो तो एक अंदर कोशिका है, कोशिका ने दो बनाया, दो से चार बनाया, चारों अलग हो गए, अलग होने के बाद परागकण का निर्माण कर लिया। यही है पराग मातृ कोशिका का कार्यक्रम। बढ़िया। और मैंने डिटेल में आपको समझाया है ये कैसे किया होगा इन्होंने, ठीक है। फिर पॉइंट आया कि ठीक है भाई चलो अब ये बन गया परागकण, तो परागकण जो है है क्या? तो फिर समझ में आएगा कि परागकण जो है नर युग्मकोद्भिद है, युग्मकोद्भिद, नर युग्मकोद्भिद, मेल गैमेटोफाइट है, याद रखना ये मेल गैमेट नहीं है, क्या प्रतिनिधित्व करेगा, ठीक है। अब सवाल आता है कि यहां पर इसमें दो परत होती है, इनके पास दो परत होती है जिसे बेसिकली एक साथ मिलाकर स्पोरोडर्म कहते हैं। दोनों परत जिसे स्पोरोडर्म कहते हैं उस वो स्पोरोडर्म, ठीक है, स्पोरोडर्म जिसे अपन कहते हैं। ये गलत स्पेलिंग लिखा हुआ है यहां पर, चलो हिंदी में लिख देता हूं, स्पोरोडर्म, ये स्पोरोडर्म है, ठीक। अब ये स्पोरोडर्म जो है बनी होती है, इसमें एक बाह्य चोल है जो एक्साइन है, ठीक है, बाह्य चोल एक्साइन है, वो किसकी बनी हुई है बेटा? स्पोरोपोलेनिन। ये हिंदी में इंग्लिश में हर जगह लिखा ऐसे ही रहेगा। स्पोरोपोलेनिन तुमसे नहीं बने तो लिख लेना, मैं इसमें बता दूंगा, इसका नाम है स्पोरोपोलेनिन, ठीक है, लिख देना यहां पर स्पोरोपोलेनिन है ये, ठीक है। ये बात हो गई कि बनी होती है जो अम्ल ताप से संरक्षित होती है। अब इसकी ये बात ये होती है कि स्पोरोपोलेनिन जो बनी हुई किससे संरक्षित है? अम्ल ताप, कोई भी केमिकल वेमिकल जो भी सबसे संरक्षित होती है। और अभी तक कोई ज्ञात एंजाइम नहीं है जो स्पोरोपोलेनिन को निम्नीकृत कर सके, जो उसे ब्रेक डाउन कर सके। देखो उस चीजों को तोड़ा तो जा सकता है, आप उसे नष्ट कर सकते हैं, लेकिन आप उसे पचा नहीं सकते। जैसे मान लो आप नारियल का दाना खा रहे हो या नारियल खा रहे हो या फिर कोई आ, कोई भी बीज खा लेते हो। अब बीज को तुम्हारे केमिकल शरीर में गया, अब तुम उसको दांतों से तोड़ सकते हो उस बीज को, लेकिन तुम उसे पचा नहीं सकते। अगर तुम्हारे खाने में जाएगा तो तुम्हारा खाना जो है उसको पचा नहीं पाएगा वो। तो यही कहानी होती है कि आप उसे पचा नहीं सकते, आप उसे तोड़ सकते हो। परागकण इसी की वजह से जीवाश्म की भांति संरक्षित होती है। और एक बहुत बड़ी बात होती है कि जीवाश्म, परागकण कई बार जीवाश्म की तरह संरक्षित होता है। क्यों? क्योंकि भाई इसके पास स्पोरोपोलेनिन बना होता है। No enzymes can digest it. दुनिया का कोई ऐसा एंजाइम, केमिकल, ताप, अम्ल, क्षार कुछ भी नहीं है जो इसे पचा सके। स्पोरोपोलेनिन जहां अनुपस्थित होगा, जिस जगह पे ये एब्सेंट है, उस खोली खोली जगह पे, इस जगह पे जहां पे ये एब्सेंट दिख रहा है, उसे अपन कहते हैं जनन छिद्र। क्या कहते हैं बेटा? इस जगह को अपन कहते हैं जनन छिद्र। इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है जनन छिद्र का, जो फिर मैं जनन के समय फिर आपको बताऊंगा। ये जनन छिद्र है, इसे इंग्लिश में कह सकते हैं जर्म पोर। हिंदी भी पढ़िए पर इंग्लिश भी पढ़ना ही पड़ेगा बेटा, तो याद रखना जीवाश्म की भांति संरक्षित है। स्पोरोपोलेनिन जहां एब्सेंट है उसे जनन छिद्र कहते हैं, उसे जर्म पोर कहा जाता है जहां पर यह एब्सेंट रहेंगे। फिर बात क्या आती है, अब अंतःचोल भी है। आंतरिक आवरण जो होती है वो इंटाइन कहलाएगा। अंतःचोल सेलुलोज तथा पेक्टिन का बना हुआ होगा। ये दो बातें हो गई, ये आपका मेल गैमेटोफाइट परागण की बात हो गई। परागण का ऐसा ही कॉन्सेप्ट यहां पर निकल कर आता है। बढ़िया। अब ये जो परागकण है, अभी जो आपको दिख रहा है, ये कौन सी अवस्था पे, ये वो डायग्राम है जो मैंने बनाया है, हिंदी इंग्लिश का दोनों का डायग्राम है। आप इंग्लिश में भी देख लेना, हिंदी में भी देख लेना, मैंने आपको बता ही दिया है जहां जहां वो है तो जर्मपोर है और स्पोरोपोलेनिन वगैरह वगैरह वही है। अब पॉइंट आता है थोड़ा सा थ्योरी के बारे में, ये भी एक डायग्राम है, जो तुमको मन करे यार देख लेना, बाकी मैंने जो बनाया वो भी बना सकते हो। अब परागकण के अंदर की तरफ में द्रव भरा हुआ है, एक प्लाज्मा झिल्ली से आवृत है। परागकण जो है अंदर की तरफ में प्लाज्मा झिल्ली से कवर्ड होता है, बहुत बढ़िया। और जब परागकण परिपक्व हो जाता है तो मैं ये कह रहा था कि उनके पास दो कोशिकाएं हैं, और ये भी मैंने आपको बता दिया है कि दो कोशिकाएं थी इनके पास में, एक कायिक कोशिका, एक जननिक कोशिका। कायिक कोशिका बड़ी है, इसके पास पोषण होता है, ये फिर पोषण देने का काम करती है। जबकि जननिक कोशिका छोटी होगी और ये आगे जाकर नर युग्मक यानी स्पर्म ओवा जो बनाते हैं ना, तो वैसे इनमें युग्मक बनते हैं, उन युग्मक का निर्माण करेंगे। तो ये बात बहुत निकल कर आती है कि इनके पास दो कोशिकाएं हैं। फर्स्ट वन इज अ कायिक कोशिका, दूसरा होगा जननिक कोशिका। कायिक कोशिका थोड़ी बड़ी होगी, दिख ही रहा है, प्रचुर मात्रा में इनके पास न्यूट्रिशन होगा, भंडार होगा और अनियमित आकृति का केंद्रक भी इनके पास भी होता है। जब आप बड़ी कोशिका को देखोगे तो उनके पास जैसे मान लो जनरेटिव कोशिका है बड़ी वाली, है ना, तो ये बड़ी कोशिका के पास बढ़िया केंद्रक भी होती है, है ना। ये वेजिटेटिव कोशिका ऊपर वाली जो है, ऊपर वाली छोटी है, ये वाला मान लो ऐसा, ये वाला जो है ये ऊपर वाली कोशिका बड़ी है, नीचे वाली कोशिका छोटी है। जनन कोशिका थोड़ी सी छोटी होती है और ये जनन कोशिका ही आगे जाकर कुछ ना कुछ विभाजन करेगी और यही दो नर युग्मक का निर्माण करती है। तो होता क्या है कि कभी-कभी जब परागकण यहां से निकल रहा है, कभी-कभी जब परागकण यहां से निकल रहा होता है, उसके पास दो कार्यक्रम होते हैं कि या तो वो परागकण जो है आगे चला जाए तो दो कोशिकाओं में ही आगे चला जाता है, और कभी-कभी तीन कोशिकाओं को लेकर आगे जाता है। क्योंकि आप सभी को पता है परागकण ही वो चीज है जो परागण में भाग लेता है और इसी के द्वारा जनन होता है, इसी के थ्रू हम रिप्रोडक्शन करते हैं, ये हमको पता होना चाहिए। इसके द्वारा ही फर्टिलाइजेशन, निषेचन वगैरह होता है पौधों में। मैंने बताया भी था जब पहला चैप्टर बता रहा था कि यहां से ट्रांसफर होके वो वहां पर जाएगा। अब जब ये वहां पर ट्रांसफर हो रहा है तो परागकण ट्रांसफर हो रहा है, तो परागकण ट्रांसफर होते समय कैसा दिखाई देगा, क्या उसके पास दो कोशिका होगी, क्या उसके पास तीन कोशिका होगी, इसके बारे में पूछा जाता है। अब हम उसके बारे में थोड़ी सी बात करते हैं, ठीक है। आइए पहले थ्योरी एनसीईआरटी वाला ही देख लेते हैं। तो 60% से अधिक जो आवृत बीजी पादप होते हैं, परागकण इन्हीं दो कोश की अवस्थाओं में झड़ते हैं, संगलित हो जाते हैं। तो जितने भी 60% पार्ट है ना, उनमें दो कोशिकाएं ही रहेंगी। और दो कोशिका कौन सी यार, एक कायिक और एक जननिक, ठीक है। जबकि शेष प्रजातियां जो बाकी बची हुई 40% पार्ट है, उसमें क्या होता है, ये कोशिका है मान लो आपके पास में, तो ये आपका परागकण है, ऊपर की कोशिका जो है वो कायिक है और नीचे की कोशिका जननिक है। तो जननिक कोशिका क्या करती है, ये यहां से ऐसा विभाजित करके दो कोशिकाएं नीचे बना लेती है और ये दोनों बन जाते हैं नर युग्मक। और युग्मक का मतलब तो सब समझते ही हैं कि भाई युग्मक उसको कहते हैं जो आगे जाकर निषेचन वगैरह करेगा। तो दो नर युग्मक बन गए। तो इस अवस्था में क्या कहेंगे, इसको कहेंगे थ्री सेल स्टेज। ये जो अवस्था बनेगी इसका नाम है थ्री सेल स्टेज। ये कौन सा स्टेज है, टू सेल स्टेज। अब वो टू सेल स्टेज क्यों है भाई, क्योंकि इस कोशिका का नाम है जनन कोशिका और इसका नाम है कायिक कोशिका। तो 60% में जो है ना, 60% आवृत बीजी जो है वो ऐसे हैं और बाकी जो 40% पार्ट बचे हैं वो थ्री सेल स्टेज में ही होकर यहीं से थ्री में चले जाते हैं, ठीक है। तो बाकी जगह जो है ना वो 60% वैसा ही ट्रांसफर हो जाता है, वैसे ही चला जाता है। उसके बाद वो दो कोश की अवस्थाओं में जाएगा, वहां जाके विभाजन करेगा जननिक कोशिका के तौर पर। उसके पास युग्मक नहीं होते।
जबकि ये दोनों में अंतर आपको दिखाई दे रहा है ना कि जब ये 60% ऐसे झड़ेंगे तो इसमें दो ही कोशिका, कायिक और जन्निक, इसमें युग्मक नहीं होंगे। बट जो 40% बाकी कोशिकाएं हैं वो परागकण झड़ने से पहले तीन कोशिका बन गई, थ्री सेल स्टेज, एक कायिक कोशिका और दो नर युग्मक बन गए। तो द-, दो नर युग्मक जो है वो 40% लोगों में होता है, ये बात निकल कर आती है। और ये परागकण के लिए सबसे जबरदस्त बातों में से एक है और परागकण के लिए पूछा जाता है, मतलब ये स्पेशल पार्ट है जो बहुत ज्यादा पूछा जाएगा। अब एक बात आती है कि परागण बना है, परागकण बना है, और जो परागकण है ना उसकी कुछ स्पेशल प्रॉपर्टीज होती हैं, उसकी कुछ स्पेशल, आ, स्पेशल प्रॉपर्टीज होती हैं। तो ये लिखा हो प्रॉपर्टीज ऑफ pollen grains, मतलब आप इसे लिखेंगे परागकण का, दोनों शब्दों में समझना, परागकण की के का गुण, ठीक है, कुछ प्रॉपर्टीज है, कौन-कौन से उसके गुण हैं, कौन-कौन से उसके अंदर क्षमता होती है। तो परागकण के अंदर बहुत क्षमता है। जैसे मैं बताऊं, कुछ जगह जो है ना, कुछ के परागकण जो है आपके लिए नुकसानदायक भी हो सकते हैं, कई जगह इसको खाया भी जाता है। ये वही है जो पुष्पों के खिल-, खिलने में जरूरी होता है, शहद बनाया जाता है, यानी दुनिया भर की चीजें और भी हैं जिसके बारे में आपको इसको संग्रहित भी किया जा सकता है। इसकी अपनी मर्जी से आप कुछ भी परागण करके कुछ भी बना सकते हो। तो ये सारी चीजें बहुत जरूरी है। तो जैसे सबसे पहला बात मैं आपको बताता हूं, बहुत आसान है। परागकण में कुछ खास लोगों को ना एलर्जी बहुत होती है। एलर्जी खासकर उन, अ, परागकणों से होती है, जैसे एक होता है गाजर घास, पार्थीनियम कहते हैं। वो एक ऐसा, अ, पौधा था जो, अ, बाहर से आयातित गेहूं आते हैं ना, जैसे बाहर से भारत से विश्व में वही कई जगह से पहले गेहूं आता था, तो गेहूं लाए तो गेहूं के साथ साथ उसका बीज भी कई बार मिल जाता था। तो उसके साथ ना गाजर घास भारत में आ गया और विश्व में अब बहुत फैला हुआ भारत में गाजर घास। ऐसे ही जलकुंभी जो वाटर हाइसिन था ना, वो भी भारत में ऐसी सुंदरता के लिए लाया गया था। धीरे धीरे अब वो पूरे विश्व में ऐसा फैला हुआ है, बहुत गंदा फैल गया है, समझ रहे हैं बात को। तो ये जो है ये लेंटाना, लेंटाना करके एक एग्जाम होता है ट्वेल्थ के आखिरी चैप्टर में से शायद मैं आपको बताऊंगा, लेंटाना, वो भी सुंदरता के चक्कर में भारत में आ गया था और आज उसकी कोई उपयोगिता नहीं है। ये सब जो है वो खरपतवार की तरह इस दुनिया में जिंदा है। तो आइए देखते हैं, कुछ लोगों में गंभीर एलर्जी, श्वसनी वेदना, सांस लेने में दिक्कत, परेशानी, ये सब भी आता है, जो कभी-कभी, अ, श्वसन विकार, दमा, खासकर एक दमा जो रोग होता है, श्वसनी शोथ आदि के लिए विकसित हो जाती है। और ये खासकर किसके लिए होता है, भारत में आयातित गेहूं के साथ साथ गाजर घास आया हुआ था, पार्थीनियम की उपस्थिति से सर्वव्यापक हो गई, जो परागकण एलर्जी का कारक है। पार्थीनियम मतलब इतना घटिया पौधा है ना, मतलब ना उसको छूने का मन करता, ना उसको देखने का मन करता, ना उसको कोई खाता है, मतलब उसको छू भी लोगे ना तो इतनी गंदी गंदी बदबू आती है हाथ से कि पूछो मत, उससे बहुत लोगों को एलर्जी हो जाती है। पार्थीनियम गाजर घास कहते हैं उसको, वो बनता है। दूसरा, कई जगह परागकण के ना उसके अंदर बहुत सारा न्यूट्रिशन भी होता है कायिक कोशिका में, तो वो कई जगह उसके टैबलेट सिरप वगैरह बना के भी लोग खाने के लिए इसका उपयोग भी करते हैं संपूरक आहार के तौर पर। तीसरा, परागकण जो है गोलियां सिरप बाजार में भी उपलब्ध रहती हैं, ये भी एक बहुत बड़ी बात है, सिरप में प्रेजेंट है। चौथे नंबर पे परागकण जो है बहुत सारे खिलाड़ी, अश्व आदि लोगों के लिए ना एक अच्छा न्यूट्रिशन भी बनता है। परागकणों में हम उसकी उपयोगिता कर सकते हैं। जैसे आप ये देखोगे ये पी बॉलन इंग्लैंड जो होता है, ये सब चीज़ें जो है ना, ये सिरप विरप बना बनाकर लोगों के अच्छाई के लिए, लोगों को न्यूट्रिशन के लिए दिया गया और बहुत यूज़ भी इसका होता भी रहता है। ये इम्पैक्ट है जो वायुमंडल पे इसका, मतलब वायुमंडल पे क्या कहना चाहिए, मतलब हर जगह पॉलन का बहुत अच्छा इम्पैक्ट पड़ता ही है। इसके बिना शहद, इसी से शहद बनाया जाता है। pollen grains को ही कई बार जो है ना उनमें नेक्टर वेक्टर होता है ना, तो परागकण की सहायता से भी जो है वो परागण करने ही तो जाते हैं वो मधुमक्खी लोग, तभी तो भौरे ने खिलाया फूल कहते हैं, है ना। तो ये भी एक बात होती है, इसके हिसाब से हम इस चीज़ों को पढ़ेंगे। अगले पॉइंट पे कुछ चीज़ें आती है कि pollen grains जो है वो है वो क्या-क्या हम इसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसका इम्पैक्ट हम रखते हैं। जैसे अब देखा जाए कि परागकण में जीवन में बहुत विविधताएं हैं। परागकण का जो जीवन है ना, अगर हम उसको देखें तो उसमें बहुत ज़्यादा वेराइटीज़ है। बहुत वेराइटीज़ मतलब जैसे ये तापमान और आर्द्रता पर निर्भर करता है। कुछ कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जो पंद्रह मिनट में भी अपने परागण को नष्ट कर देते हैं, तुरंत खत्म हो गया परागकण को। किसी के महीने महीने भी चल जाते हैं और किसी के साल साल भर भी। जैसे धान और गेहूं में अगर देखा जाए तो धान और गेहूं का परागण जो है ना, परागकण अगर निकल गया है तो 30 मिनट के अंदर वो अगर सही जगह पे नहीं पहुंचा तो, तो वो नष्ट हो जाएंगे। तो गेहूं धान में, चावल में 30 मिनट। उसी तरह कुछ खास प्रजातियां हैं जैसे गुलाब, लेग्यूमिनेसी एंड सोलेनेसी। गुलाब यानी रोजेसी, लेग्यूमिनेसी यानी वही आलू, आलू के, और सोलेनेसी, सोलेनेसी आलू, लेग्यूमिनेसी जो होते हैं जितने भी दलहन वाले पौधे होते हैं ना, तो याद रखना एल सी आर लेग्यूमिनेसी, ठीक है, L S R sorry Solanaceae, और आर का मतलब रोजेसी। ये तीन फैमिलीज होती हैं, इनकी जीवन क्षमता महीनों तक होती है। अगर आप इन्हें महीनों से 15-20 दिन से ज्यादा रखना चाहते हैं तो आप इन्हें कुछ खास वीर्य और शुक्राणुओं के भंडारण वाले स्तर पे, वीर्य बैंक पे, सीमेन बैंक पे माइनस वन नाइंटी सिक्स डिग्री सेल्सियस में, वो भी द्रव नाइट्रोजन की मदद से आपको वहां पर रखना पड़ेगा। Liquid nitrogen minus one ninety six degree Celsius जब तापमान दिया जाएगा, इनकी जीवन क्षमता को फिर बढ़ाया जा सकता है। अगर आप चाहें तो आप उसे महीने भर की जगह साल भर भी रख सकते हैं और इसका बीज भंडार बैंक वगैरह में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। ये पॉइंट यहां पर निकल कर आता है और ये एक छोटी सी दो मिनट बात हो गई। अच्छा, ये इंपॉर्टेंट है ना, याद रखना, इसको आप लोग को लिखना ही कहीं ना कहीं पड़ेगा कि धान गेहूं का जीवन जो परागकण है उसका जीवन क्षमता जो है वो 30 मिनट की है और लेग्यूमिनेसी, रोजेसी एंड सोलेनेसी, ये तीन फैमिलीज ही होती हैं जिसका एक महीना है और आप इसे बढ़ा भी सकते हैं माइनस वन नाइंटी सिक्स डिग्री सेल्सियस द्रव नाइट्रोजन का उपयोग। लिक्विड नाइट्रोजन बिल्कुल मत भूलना, minus one ninety six degree Celsius use, ninety six degree Celsius मत भूलना, ये चीज आपको बननी चाहिए। और आज की सभा बस इतनी ही, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्लास में हम फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में बात करेंगे। आज तो मुख्य रूप से हमने मेल को ही पढ़ा है और अब हम उसके ऊपर अगला क्वेश्चन बनाते हैं। चलिए क्वेश्चन करते हैं यहाँ पर। अभी ये चीज़ हमने पढ़ी नहीं है, लेकिन फिर भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं, नेक्स्ट क्लास में बहुत काम आएगा। भ्रूण कोश ये मादा का भाग है, उसका जो पॉलीगोनम का प्रकार है वो कितनी कोशिकाएं बनती हैं। तो असल में मैं डायरेक्टली आंसर बता देता हूं, अगर आपको पता हो तो अच्छी बात है, नहीं तो नेक्स्ट क्लास में इसका आंसर ढूंढने का कि भ्रूण कोश में जो है ना सात कोशिकाएं और आठ केंद्रक होते हैं। नेक्स्ट क्लास में इस अजीब अजीब से प्रश्न के बारे में हम बात करेंगे कि भ्रूण कोश जो होता है उसमें आठ केंद्रक और सात कोशिकाएं होती हैं। खैर, बीजाणु जनन के लिए इनमें अर्धसूत्री विभाजन। अब आप बताओ लघु बीजाणु जनन कर रहे हो या दीर्घ बीजाणु जनन कर रहे हो तो आप अर्धसूत्री विभाजन करता कौन है? अंतःस्तर करती है क्या, ठीक है, या फिर लघु बीजाणु मात्र कोशिका करती है, या लघु बीजाणु का चतुष्टक करता है, या फिर परागकण करता है। ज्यादातर बच्चों को पता होगा मात्र कोशिका ही द्विगुणित होती है और वही ये कार्यक्रम को करता है। तीसरे नंबर का जायांग का जो भाग पराग को ग्रहण करता है वो कौन सा भाग है? मैंने बताया था कि पराग का कौन सा, जैसे जायांग के तीन भाग होते हैं ना, एक इस वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय। तो कौन है जो पराग को एक्सेप्ट करेगा? वो होता है वर्तिकाग्र, स्टिग्मा, वर्तिकाग्र, ठीक है, वो ये भाग है जो इसे एक्सेप्ट करता है। और इस तरीके से प्रश्न हमने पढ़ा है। नेक्स्ट क्लास में हम फीमेल गैमेटोफाइट यानी मादा जननांग के बारे में बात करेंगे, परागण के बारे में बात करेंगे, वो कैसे होता है, एंड बहुत सारी और भी चीजें। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। थैंक यू सो मच, अपना बहुत ध्यान रखना, बाय बाय।